दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Neosporin स्किन ऑइंटमेंट के बारे में। आप इसे ऑइंटमेंट बोल सकते हैं या फिर आप इसे देसी भाषा में बोले क्रीम बोल सकते हैं, जेल बोल सकते हैं। ये स्किन पर प्रयोग की जाती है, टॉपिकल यूज़ के लिए इस्तेमाल की जाती है। अब जान लेते हैं सबसे पहले ये चीज़ है क्या, यानी इसके अंदर क्या दवाइयाँ पड़ी हुई हैं, ये कितने रुपए की आती है, क्या इसके उपयोग हैं, कैसे इसका उपयोग करना होता है और क्या इसके साथ साइड इफेक्ट हो सकते हैं और कैसे उनसे बचा जा सकता है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इसके अंदर सबसे पहले कि क्या चीज़ें इसके अंदर पड़ी हुई होती है, यानी कंपोजिशन यानी इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर क्या हैं। तो इसके अंदर पाई जाती है बेसिट्रेसिन, जो कि 400 इंटरनेशनल यूनिट में आपको मिलती है। दूसरी चीज़ इसके अंदर पाई जाती है Neomycin, ये 3400 इंटरनेशनल यूनिट आपको मिलती है। और तीसरी चीज़ है इसके अंदर polymyxin B 5000 international unit में। ये एक नाप तोल है जो इंटरनेशनल यूनिट आती है, जैसे ग्राम में है, मिलीग्राम में है, तो एक नाप है। ये तीनों ही एंटीबायोटिक क्लास की दवाइयां हैं। अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस की, तो ये एक सौ नब्बे रुपये की 30 ग्राम की आपको ट्यूब, आपको क्रीम, आपको ये ऑइंटमेंट मिल जाता है। अब जल्दी से जान लेते हैं इसके उपयोग क्या हैं। दोस्तों आपने देखा हो कभी कभार क्या होता है, हमें हल्का सा कट लग जाता है, छिल जाता है, जल जाता है, तब इस क्रीम का आप वहां पर प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा एक खास बीमारी होती है इम्पिटिगो। इसमें क्या होता है, जो छोटे बच्चे होते हैं, खासकर वहां पर ये बीमारी होती है, छोटे बच्चों के होंठ के जो एरिया है, यहाँ पर ये नाक के पास का जो एरिया है, वहां पर घाव हो जाता है। ये एक हफ्ते तक रहता है और उसके बाद ये घाव पीले और भूरे रंग की पपड़ी के रूप में बन जाता है, उभर करके आता है। तो वहां भी इस क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको फुंसी है, आपको कहीं फोड़े की समस्या है, कहीं मवाद वाली फुंसी हो गई है आपको, जो पीली पीली सी फुंसियाँ होती हैं, वहाँ भी इस क्रीम का प्रयोग या ऑइंटमेंट का प्रयोग हम कर सकते हैं। लगाने का तरीका जान लेते हैं। देखिए, इस क्रीम को आप सुबह शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। सुबह भी अप्लाई करें और शाम को भी अप्लाई करें। जिस भी एरिया में इन्फेक्शन आपको है वहाँ पर इस क्रीम को आप लगा सकते हैं। ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन को बढ़ने से या बनने से रोकती है। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन आपको नहीं होगा, क्योंकि ये एंटीबायोटिक इसके अंदर पड़ी हुई है। अब जान लेते हैं इसके साइड इफेक्ट क्या हैं। देखिए, वैसे साइड इफेक्ट इसके होते नहीं है, बट कभी-कभी किसी पेशेंट में हो सकता है एक रिएक्शन हो जाए, वहाँ पर रेडनेस हो जाए जहाँ पर इस क्रीम को लगाएं, वहाँ पर कुछ आपको लालिमा सी आपको दिखाई देनी शुरू हो जाए, या फिर स्किन पर आपको खुजली सी महसूस दे सकती है। तो ऐसी कंडीशन में फर्दर इसका इस्तेमाल ना करें, आप अपने डॉक्टर से मिले, हो सकता है वो लगाने के तरीके में बदलाव कराए या फिर कोई इसके सब्स्टिट्यूट में अदर एंटीबायोटिक्स क्रीम है वो आपको लगाने की सलाह दे। तो डरने वाली बात नहीं है, एक दो केस में हो जाता है, ऐसा नहीं कि आपके साथ होगा, ये बताना पड़ता है ताकि आपको इस चीज़ की जानकारी रहे। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है इस वीडियो के रिगार्डिंग, इस क्रीम के रिगार्डिंग, ऑइंटमेंट के रिगार्डिंग, तो आप मैसेज डाल सकते हैं। वहाँ पर मैं पूरी कोशिश करता हूँ सभी लोगों के क्वेश्चन के आंसर करने की। वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर चैनल पर नए हैं, ताकि ढेर सारी ऐसी वीडियोस आपको मिलती रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।